Hello and assalamu alaikum my dear aspirants, hope you are all doing good. Dear aspirants, आज हमें एक नया टॉपिक डिस्कस करना है, that is limits and derivatives. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लिमिट्स पढ़ेंगे, उसके बाद हम जो सक हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम DERIVATIVES पढ़ेंगे। डियर स्टूडेंट्स, ये जो ये टॉपिक है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा ईजी भी है। तो अगर आप यहाँ पे देखिएगा जो ये लिमिट्स हैं इसका कंसेप्ट किया एक मैथमेटिशियन ने जिसका नाम था वेसिस्ट्रास। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखिएगा लिमिट पहले होता क्या है, उसके बाद हम पढ़ेंगे DERIVATIVES। यहाँ पे देखिएगा लिमिट, ये लिमिट होता क्या है? A limit is a function of a function. ये हम लिमिट किसका निकालते हैं? किसी फंक्शन का। फंक्शन मैंने ऑलरेडी आपको डिस्कस किया था लेक्चर्स में। तो ये हम जो ये लिमिट है ये हम किसी फंक्शन का निकालते हैं, is defined as a value, ये वो वैल्यू होता है। तो ये जो लिमिट होता है अगर हम किसी फंक्शन पे अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे हमें जो वैल्यू निकलता है वो रियल नंबर आता है, ठीक। तो वो एक वैल्यू होता है where the function reaches as a limit reaches some value. इसका क्या मतलब है, जब हम किसी फंक्शन को ये लिमिट अप्लाई करते हैं तो वो जो वो फंक्शन है, वो जो वो वैल्यू होता है वो टेंड करता है, अप्रोच करता है उस, उस वैल्यू पे, ठीक। लेकिन वो एग्जैक्टली वो बराबर नहीं होता, exactly equal to that value नहीं होता है, बट वहाँ पे वो क्या है, वो फंक्शन वहाँ पे टेंड करता है, अप्रोच करता है। इसका मतलब क्या है, जो ये लिमिट है ये लिमिटिंग वैल्यू होता है किसी फंक्शन का। मतलब यहाँ पे देखिएगा ये लिमिट हम यूज़ वहाँ पे करते हैं when we have to find, जब हमें function find the value of a function, जब हमें किसी फंक्शन का वैल्यू फाइंड करना है नियर इट्स नेबरहुड, ये याद रखिएगा आप डियर स्टूडेंट्स। तो जब हमें किसी फंक्शन का वैल्यू फाइंड करना है उसके आसपास नेबरहुड में, तब हम क्या करते हैं, तब हम ये लिमिट यूज़ करते हैं। वहाँ पे लिमिट की ज़रूरत हमें क्यों पड़ी ये भी हम पढ़ेंगे, मैंने आपको बताया क्यों ज़रूरत पड़ी। यहाँ पे हम जो अगर हमें फंक्शन का वैल्यू निकालना होगा उसके आसपास, उसके नेबरहुड में, तब हमें लिमिट्स वहाँ पे यूज़ करते हैं, वहाँ पे लिमिट्स। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे एक फंक्शन, ये देखिएगा dear students, consider a function, मैंने एक फंक्शन यहाँ पे कंसिडर की f of x is equal to x plus one, ये फंक्शन है, ठीक। मुझे इस फंक्शन का वैल्यू निकालना है। यहाँ पे x क्या है, वेरिएबल है, आप सबको पता होगा, और ये वन क्या है, ये है कांस्टेंट, मैंने पहले दिन से ही बताया है ये वेरिएबल इज कांस्टेंट, ठीक। और ये एफ ऑफ एक्स क्या है, फंक्शन, तो ये फंक्शन यहाँ पे x प्लस वन के बराबर है।
अगर मैं इस वेरिएबल का वैल्यू यहाँ पे वन देती हूँ, ठीक, तो अगर मैं इसको जो मैंने ये at x is equal to one लिखा है, इसका मतलब क्या होता है, ये जो यहाँ पे वेरिएबल है मुझे इसके, इस वेरिएबल को ये वैल्यू देना है, वन वैल्यू देना है जो यहाँ पे गिवन है, ठीक। तो हम यहाँ पे पुट करेंगे तो वो क्या आएगा, x के बदले आपको f लगाना है यहाँ पे, तो वो आएगा f of one is equal to यहाँ पे x है उसके बदले वन दीजिएगा, that is one plus one, तो आपको टू मिला, ठीक। तो यहाँ पे आपको फंक्शन का वैल्यू आराम से निकला, कोई टेंशन ही नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन my dear students, जब अब आपको ऐसी फंक्शन होगी, ये देखिएगा, तो यहाँ तक मैथमेटिशियन जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, फंक्शंस को वेरिएबल्स को वैल्यू देते, देते थे तो आंसर आता था आसानी से, तो कोई दिक्कत नहीं होती थी। लेकिन जब उन्होंने ऐसी फंक्शंस देखी, ये देखिएगा, ये हमारे पास फंक्शन है, फंक्शन का वैल्यू है x minus one divide by minus x plus one, ठीक, at x is equal to one. इसका मतलब क्या होता है, इस x को आपको वन वैल्यू देना है। यहाँ पे जो x है न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर भी, ये फंक्शन है, फंक्शन का वैल्यू है, तो ये यहाँ पे x का वैल्यू वन देना है। तो जब मैथमेटिशियंस ये कर रहे थे, जब उन्होंने वैल्यू दिया इस फंक्शन में, इस x का वैल्यू वन दिया, तो यहाँ पे क्या आंसर आता है वो देखिएगा। तो यहाँ पे आएगा f of one, x के बदले आपको वन पुट करना है, is equal to x के बदले one, that is one minus one divide by यहाँ पे माइनस एक्स है, x के बदले वन, तो that is minus one plus one. तो डियर स्टूडेंट्स अगर आप ऑब्जर्व करोगे यहाँ पे क्या आता है, one minus one minus one plus one, तो ऊपर भी ज़ीरो आता है, नीचे भी ज़ीरो आता है, तो यहाँ पे डिनोमिनेटर में भी ज़ीरो, न्यूमरेटर में भी ज़ीरो। तो जब मैथमेटिशियंस ने ये देखा, ये कुछ उनके सामने फेस हुआ, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ये आया यहाँ पे ज़ीरो ऊपर भी नीचे भी ज़ीरो, तो इसको हम बोलते हैं अनडिफाइंड वैल्यू। इसका कोई वैल्यू ही नहीं है, ये कोई नंबर ही नहीं है हमारे पास ज़ीरो बाई ज़ीरो। तो इसी को उन्होंने नाम दिया है इनडिटर्मिनेट फॉर्म, जो मैंने यहाँ पे लिखा my dear students. तो अगर आपके अब फंक्शंस ऐसे होंगे जिनका वैल्यू आपको इनडिटर्मिनेट फॉर्म आता है या अनडिफाइंड वैल्यू आता है, उस टाइम आपको लिमिट जो है, लिमिट का कंसेप्ट वहाँ पे ज़रूरत आता है। तो मैंने यहाँ तक ये समझा आपको कि हमें लिमिट की ज़रूरत क्यों पड़ी, मैथ्स में लिमिट की ज़रूरत क्यों पड़ी, because जब हमें फंक्शन का वैल्यू उसके आसपास, उसके नेबरहुड में देखना होता है, अगर हम कोई फंक्शन को वैल्यू देते हैं उसके नेबरहुड में, अगर वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म आता है, अनडिफाइंड फॉर्म आता है, तो वहाँ पे हम क्या कंसेप्ट करते हैं यूज़, लिमिट का कंसेप्ट हम यूज़ करते हैं।
तो अब कैसे हमें यूज़ करना है, अब हमें ये देखना है पहले, उसके बाद जो क्वेश्चन है आपको आराम से आएगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है। बट डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले से ही बताया, जब आपको बेसिक समझ नहीं आएगा, जब आपको ये समझ नहीं आएगा कि हमें ये टॉपिक पढ़ना है, कहाँ पे यूज़ है, कहाँ पे उसका नीड है हमें लाइफ में, तो तब तक आपको क्वेश्चंस भी अच्छे से आएंगे नहीं, तब जब तक आपको कंसेप्ट समझ ना आएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये देखना है ये जो लिमिट है कहाँ पे यूज़ हो रहा है, क्यों उसकी ज़रूरत पड़ी, कैसे आप उसको हमें सॉल्व करना है, पहले वो देखिएगा, उसके बाद मैं आपको क्वेश्चंस भी दिखाऊंगी। ठीक है, सीधे हमें क्वेश्चंस पे जंप नहीं मारना है। ओके, तो अब आपने यहाँ पे समझा कि हमें ये लिमिट्स का जो कंसेप्ट, ये लिमिट का कंसेप्ट है, ये हमें कहाँ पे ज़रूरत है। अब देखिएगा हमें कैसे अब यूज़ करना है ये लिमिट का कंसेप्ट, देखिएगा माय डियर स्टूडेंट्स। तो अब आपको इस फंक्शन का यहाँ पे अनडिफाइंड वैल्यू निकला, तो हम क्या काम करेंगे, हम एक नंबर लाइन लेंगे। ये मैंने नंबर लाइन ली यहाँ से, आप सबको पता है नंबर लाइन क्या होती है। जब हम लाइन एक लेते हैं उस पर जब नंबर्स लिखते हैं उसको हम बोलते हैं नंबर लाइन। कोई यहाँ पे खास बात नहीं है, सिंपल है। ठीक, अब आपने यहाँ पे x का वैल्यू वन दिया था, ठीक, इस फंक्शन में आपने x का वैल्यू वन दिया, तो मैं इस नंबर लाइन पे यही ड्रा करूँगी नंबर्स। तो ये है हमारा फॉर एग्जांपल, ये यहाँ से है ज़ीरो, ठीक, यहाँ से ज़ीरो, ये सॉरी मैं यहाँ पे नंबर लाइन बनाती हूँ, ये नंबर लाइन है, यहाँ पे मैं ज़ीरो लिखती हूँ। यहाँ इस साइड राइट हैंड साइड क्या होता है, पॉजिटिव नंबर्स, लेफ्ट साइड क्या होते हैं, नेगेटिव नंबर्स, आप सबको पता होगा। ठीक, तो ज़ीरो से ये लाइन जो होती है पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स, उनको कौन जुदा करता है, ज़ीरो आता है, ये हीरो बन के आता है और इस नंबर लाइन को पॉजिटिव नंबर्स और नेगेटिव नंबर्स को जुदा करता है। ठीक, अब यहाँ पे आपको क्या समझना है, लिमिट का कंसेप्ट। ठीक, तो यहाँ पे हम कर, क्या करते हैं, हमें x का वैल्यू डियर स्टूडेंट्स वन देना है। फंक्शन क्या है, फंक्शन है क्या था वो, x प्लस वन नहीं x माइनस वन, हाँ x minus one divide by minus x plus one, शायद फंक्शन यही था ऊपर, वट एवर क्या होगा मैं आपको बस यहाँ पे समझाऊंगी हमें कैसे लिमिट यूज़ करना है। तो देखो डियर स्टूडेंट्स, आपको इस x के बदले वन देना है। ठीक, मैंने आपको क्या बताया, लिमिट जो होता है ये फंक्शन का जो वैल्यू है उसके आसपास नेबरहुड में जो वैल्यूज़ है वो होता है लिमिट। तो ये वन है यहाँ पे, ठीक है ना, वन मैं नए से बनाऊंगी, ये नंबर लाइन है, यहाँ पे ये वन है। ठीक, वन के आसपास आपको इस साइड भी इस साइड भी नंबर्स देखने हैं क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स वो क्या है, अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो लिखूंगी तो हाँ यहाँ पे मैं ज़ीरो लिखूंगी माइनस, ठीक। तो वन के राइट, ये है राइट हैंड साइड और ये है लेफ्ट हैंड साइड, ठीक। तो अगर मैं इस वन के राइट हैंड, ये है ना right hand side, right hand side और ये है लेफ्ट हैंड साइड, मुझे इस ये जो x का वैल्यू वन है उस वन के जो आसपास नंबर्स हैं, नेबरहुड में जो नंबर्स हैं, वही हमें पुट करना है जो वो फंक्शन है। जब हम वो वैल्यूज़ पुट करेंगे उस फंक्शन में तो उसको बोलते हैं हम लिमिट। क्या बोलते हैं? मतलब वो क्या है ये देखिएगा, वन के आसपास में क्या है, 1.1, 1.2, यहाँ से लेफ्ट साइड से क्या होगा, 0.999 समथिंग होगा ना, 0.8, 0.7, यही नंबर्स हैं। जब हम तो हम क्या करते हैं, लिमिट हम यहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ हमें अनडिफाइंड फॉर्म, अनडिफाइंड वैल्यू मिलता है, तब हम क्या करते हैं, limit x tends to one, यहाँ पे था वन का एक्स का वैल्यू, ये जो मैंने ये एक्स ये एरो लिखा, it means tends यानी कि अप्रोचिंग वैल्यू, ठीक। ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होता है, ये होता है my dear students approaching value, ठीक। तो हम ये लिमिट यहाँ पे यूज़ करते हैं, it means जो हमें x का वैल्यू जो वन के बराबर है वो हमें वन नहीं देना है, वो हमें एग्जैक्टली वन उस फंक्शन में नहीं देना है, हमें बस उसको जो एग्जैक्टली जो उसके आसपास में नेबरहुड में नंबर्स हैं वो पुट करने हैं ताकि हमें फंक्शन का वैल्यू डिफाइंड वैल्यू मिलेगा। उसको हम ऐसे हम लिमिट्स का कंसेप्ट यूज़ करते हैं फंक्शंस में। I hope कि आपको क्लियर हुआ होगा मैंने यहाँ तक क्या बताया। यही मैंने डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे लिखा, ये नंबर लाइन ली तो ये वन यहाँ पे था, उसके जो आसपास नंबर्स हैं इस साइड जो होगा इसको बोलते हैं राइट हैंड लिमिट, याद रखिएगा। जो इस साइड के वैल्यूज़ है इस वन के आसपास में उसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, याद रखा। Right hand side simply right hand limit, left hand side simply left hand limit, ठीक है। जब हम वो फिर वैल्यूज़ देते हैं तो हमें फंक्शन का वैल्यू क्या मिलता है, डिफाइंड वैल्यू, ठीक। तो अब ये जो लिमिट्स हैं इसको हम डिनोट कैसे करते हैं, एल I am लिखते हैं। जो x का वैल्यू वैल्यू होता है होगा वहाँ पे, चाहे ज़ीरो होगा वन होगा, जो भी आपको गिवन होगा, उसको ऐसे एरो करके फिर वो वैल्यू लिखना है। इसका मतलब क्या है, ये जो ये x का वैल्यू है ये अप्रोच होगा इस वन तक, बट ये not equal to, ये बराबर वन नहीं हो सकता है, ये टेंड करता है वन तक, ठीक। और फिर ये फंक्शन का वैल्यू एफ ऑफ एक्स लिखना है, इसे हम लिमिट करते हैं, limit of a function denote करते हैं।
अब यहाँ पे आपको एक इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, वो क्या है डियर स्टूडेंट्स, ये जो ये लिमिट है ये अब एग्जिस्ट कब होता है। अब आपने समझा लिमिट की का जो ये कंसेप्ट है क्यों ज़रूरत पड़ा और कैसे हमें उसको फिर यूज़ करना है। अब यहाँ पे आपको और एक बात याद रखनी है, लिमिट एग्जिस्ट कब होता है। ठीक, लिमिट एग्जिस्ट कब होता है, जब आपका ये मैंने जो यहाँ पे लिखा limit x tends to a लिखा, ऊपर लिखा ये ऐसे माइनस, डियर स्टूडेंट्स ये माइनस नहीं है, इसका मतलब आप याद रखिएगा ये होता है लेफ्ट हैंड लिमिट। ठीक, अब मैं यहाँ पे कहाँ लिखूंगी एल एच एल, तो हम क्या लिखते हैं सीधे ऐसे डैश, ठीक, minus, it means left hand limit. इसको ये नहीं समझना है ये माइनस है प्लीज़, तो क्या समझने आप इसको क्या समझिएगा यहाँ पे limit x tends to a ऊपर है माइनस एफ ऑफ एक्स, इसको क्या पढ़ते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट। ठीक, और इज इक्वल टू ये जो ये x tends to a plus है इसका मतलब है राइट हैंड लिमिट। ठीक, तो अब लिमिट एग्जिस्ट कब होता है, जब आपका फंक्शन का लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर होगा जो फंक्शन का राइट हैंड लिमिट होगा। ठीक, जब वो बराबर वैल्यूज आएंगे उस टाइम जो लिमिट होता है वो एग्जिस्ट होता है। सिंपली जब left hand limit is equal to right hand limit उस टाइम हम क्या बोलते हैं लिमिट एग्जिस्ट्स। और ये भी बात याद रखो आप, अगर अब ये लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट बराबर नहीं होगा उस टाइम आप क्या समझिएगा limit does not exist. Simple. तो डियर स्टूडेंट्स अगर आपको अब क्वेश्चन आएगा उसमें आपको बताना होगा कि आप लिमिट फाइंड कीजिएगा। सिंपली आपको क्या करना है, एक्स को वो अप्रोचिंग वैल्यू दीजिएगा वहाँ पे, ठीक। उसमें और केसेस आएंगे जब आपको वो अप्रोचिंग वैल्यू, ये जो ये आप जब अनडिफाइंड वैल्यू जब आएगा उस टाइम हम क्या यूज़ करते हैं, मैंने बोला लिमिट यूज़ करते हैं, लेकिन वहाँ पे हम फिर एक और रूल यूज़ करते हैं, बाय डिफ्रेंसिएशन से हम वो सॉल्व करते हैं, वो वहाँ पे उसको उस रूल को क्या बोलते हैं, L Hospital's rule. L Hospital's rule, उसको ये नाम क्यों पड़ा एल हॉस्पिटल्स रूल, ये भी मैं आपको बताऊंगी आगे जाके। पहले आप समझिएगा यहाँ पे मैंने क्या बताया, लिमिट एग्जिस्ट कब होता है, जब आपका लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर होगा राइट हैंड लिमिट को, और जब ये बराबर नहीं then उस टाइम क्या है, लिमिट एग्जिस्ट नहीं होता है। अब आपको ये कंफ्यूजन हुआ होगा, मुझे पता है कि आपको ये पूरी तरह से क्लियर नहीं हुआ होगा, आप ये सोच रहे होगे ये क्या बोल रही है ma'am, left hand limit right hand limit. Dear students जब आपको मैं क्वेश्चन से दिखाऊंगी, क्वेश्चन आपको एक समझ आएगा, उस टाइम आपको ये सारा कुछ समझ जो मैंने बताया उससे ज़्यादा अगर आपको अभी कोई कंफ्यूजन है तो आपको पूरा क्लियर होगा बाय एग्जाम्पल से। ये देखिएगा, पहले आप देखिएगा प्रॉपर्टीज़।
या हम बोलेंगे अलजेब्रा ऑफ लिमिट्स या प्रॉपर्टीज़ ऑफ लिमिट्स, यानी कि लिमिट्स में हम कौन से अलजेब्रा यूज़ करते हैं, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन कैसे यूज़ करते हैं वो देखिएगा माय डियर स्टूडेंट्स। पहली प्रॉपर्टी यहाँ पे है limit x tends to a f of x. जब हम दो फंक्शंस को प्लस करेंगे या माइनस करेंगे लिमिट अप्लाई करके, वो बराबर आता है उनका जो लिमिट है वो सेपरेट देना है, एक फंक्शन का पहले उसके बाद दूसरी फंक्शन का, बस ये प्रॉपर्टी है यहाँ पे। तो क्या आप याद रखिएगा, limit x tends to a f of, ये ए यहाँ पे क्या है, जो एक्स का वैल्यू वहाँ पे होगा, जो आपको एक्स का उस वेरिएबल का वैल्यू पुट करना है, कंफ्यूज नहीं करना, ठीक। तो limit x tends to a f of x plus होगा या माइनस होगा ऑपरेशन, जी ऑफ एक्स यहाँ पे ब्रैकेट्स हैं, इट मीन्स लिमिट इस फंक्शन को भी है इस फंक्शन को भी है, यानी कि यहाँ पे लिमिट बोथ फंक्शंस को है। ये बराबर आता है limit x tends to a f of x plus या माइनस होगा limit x tends to a g of x, ठीक। उसके बाद limit x tends to a f of, अगर मल्टीप्लिकेशन होगा दो फंक्शंस के बीच में क्या हो मल्टीप्लिकेशन, और उनको हम लिमिट अप्लाई करेंगे वो किसके बराबर आता है, उनको सेपरेट लिमिट्स दो वो उसके बराबर आता है। तो limit x tends to f of x dot g of x is equal limit x tends to a f of x, multiply करो इसको अलग से, then limit x tends to a g of x, ये इसके बराबर आता है माय डियर स्टूडेंट्स। उसके बाद क्या है कोशेंट, यानी कि डिवीजन, जब हम ऊपर लेंगे एक फंक्शन नीचे लेंगे एक फंक्शन, न्यूमरेटर में एक डिनोमिनेटर में एक, फिर लिमिट अप्लाई कीजिएगा, वो किसके बराबर आता है, ये लिमिट ऊपर भी दो न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर भी सेपरेटली, तो वो उसके बराबर आता है। That is limit x tends to f of x divide by limit x tends to a g of x. लेकिन यहाँ पे एक बात है, ये g of x limit x tends to a g of x zero के बराबर नहीं होना चाहिए, वो बराबर वो तो नहीं हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे फोर्थ प्रॉपर्टी क्या है, limit x tends to a lambda f of x. Lambda यहाँ पे है स्केलर माय डियर स्टूडेंट्स, तो अगर अब हम किसी फंक्शन को स्केलर से मल्टीप्लाई करेंगे उसके बाद लिमिट अप्लाई करेंगे वो किसके बराबर आता है, अगर हम इस स्केलर को बाहर निकालेंगे और लिमिट करेंगे अप्लाई किसी फंक्शन उस फंक्शन को, वो उसके बराबर आता है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं लिमिट्स के रिलेटेड, बहुत सिंपल है, तो आप ये याद रखिएगा। अगर क्वेश्चन डायरेक्टली आ सकता भी है कि limit x tends to f of x plus minus g of x किसके बराबर आता है, तो अगर आपको गिवन होगा function f of x g of x, तो आपको लिमिट अप्लाई करना होगा। आप उनको सेपरेटली भी लिमिट अप्लाई कर सकते हो, आपको दोनों साइड वैल्यू सेम आएगा।
ठीक, उसके बाद आप कुछ एग्जाम्पल्स देखो कि हम लिमिट्स क्वेश्चंस देखो कि कैसे हम लिमिट, ये जो है लिमिट के क्वेश्चंस कैसे आते हैं और कैसे हम उन पे ये, आ, उन पे हम ये मेथड अप्लाई करते हैं। ठीक, ये देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिया है limit x tends to three x plus four. तो यहाँ पे जो ये फंक्शन है वो है एक्स प्लस फोर, ये फंक्शन है dear students, yes exactly this is the function. तो यहाँ पे इसको आपको लिमिट अप्लाई करना है, एक्स का वैल्यू टेंड करना है थ्री, तो it means ये जो ये वेरिएबल है उसको आप थ्री वैल्यू पुट कीजिएगा। ठीक, अगर अनडिफाइंड फॉर्म आएगी तो उसके बाद क्या करना है, आपको अप्रोचिंग वैल्यू लेना होता है। उसके बाद आपको एक रू-, और रूल यूज़ करना है जिसका नाम है हो-, एल हॉस्पिटल्स रूल। तो यहाँ पे हम पहले वो चेक करेंगे, अगर ज़ीरो, अगर यहाँ पे फंक्शन अनडिफाइंड नहीं है तो फिर हम क्या अप्लाई करते हैं, ये देखिएगा। सीधे सिंपली आपको क्या करना है, जो यहाँ पे limit x tends to three x plus four लिखना है। उसके बाद आपको जो वेरिएबल है यहाँ पे एक्स, उसको वैल्यू दो, जो यहाँ पे एक्स का वैल्यू है, आपको आंसर निकलेगा। तो आपको क्या करना है, limit x tends to three, इस एक्स के बदले आपको थ्री वैल्यू पुट करना है, तो वो आएगा three plus four that is seven, ये आपका आंसर है। सिंपली क्वेश्चन देखिए डियर स्टूडेंट्स कितना सिंपल है। उसके बाद है दूसरा क्वेश्चन मैंने दिया है limit x tends to pi x minus twenty two by seven. ठीक, तो आपको पाई वैल्यू देना है इस एक्स का, सिंपल है, तो वो आएगा pi minus twenty two by seven. ठीक, अब थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे है limit x tends to minus one. ये देखिएगा यहाँ पे ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, x power ten plus x power five plus one divide by x minus one, ऊपर भी पॉलिनोमियल फंक्शन नीचे भी पॉलिनोमियल फंक्शन, और आपको limit x tends to minus one करना है। बस आप सिंपली एक्स के बदले माइनस वन पुट करो, देखो वहाँ पे क्या वैल्यू आएगा, that is the answer. तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या है माइनस वन, यहाँ वो और रेज पावर टेन है, plus minus one whole raise power five plus one divide by x का वैल्यू माइनस वन है, माइनस वन माइनस वन। ठीक, तो यहाँ पे इवन पावर है, इस माइनस वन को यहाँ पे इवन पावर है। जब किसी, जब वन को इवन पावर होता है या माइनस वन को इवन पावर होता है, वो हमेशा पॉजिटिव ही वैल्यू आता है। तो यहाँ पे क्या आएगा वन। ठीक, अब यहाँ पे ऑड पावर है माइनस वन, ठीक, तो वो क्या आएगा माइनस वन ही। It means आपको माइनस वन पाँच बार मल्टीप्लाई करना है, वो क्या आएगा माइनस वन। और यहाँ पे प्लस वन है, divide by minus minus is plus, यहाँ पे प्लस करना है लेकिन साइन क्या रहेगी माइनस की, that is minus two, minus one plus one minus one यहाँ पे कैंसिल होगा, तो यहाँ पे क्या वैल्यू निकला वन बाई माइनस टू, तो माइनस ऊपर जाएगा, that is minus one by two. आपको इस लिमिट का, इस यहाँ पे जो फंक्शन दी गई है इसका वैल्यू आया।
ठीक, उसके बाद आपको यहाँ पे फोर्थ पार्ट है इसका, ये देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है dear students. Limit x tends to one a x square plus b x plus c divide by c x square plus b x plus a. आपको यहाँ पे x क्या टेंड कर रहा है, वन, x का वैल्यू वन देना है आपको इस फंक्शंस में, तो देखो वैल्यू क्या आएगा, x के बदले वन दीजिएगा, that is a into one square plus b into one plus c divide by c into one square plus b into one plus a. ठीक, a into one that is one, और स्क्वायर में है तो one into one that is one, तो a आएगा, b into one that is b, c आएगा वापस, ऐसे ही c into one square that is c plus b plus a, इसको आप यहाँ पे ऑर्डर में लिखिएगा, that is a plus b plus c divide by a plus b plus c, ऊपर भी सेम है नीचे भी सेम टर्म है तो ये कैंसिल होगा, वहाँ पे आपको वन आंसर मिला। ठीक, तो डियर स्टूडेंट्स ये सिंपल क्वेश्चंस थे, तो अब लेवल बढ़ेगी क्वेश्चंस की, अब देखिएगा आप, तो बहुत सिंपल क्वेश्चंस थे, I think आपको ये क्लियर अच्छी तरह से होगा। अगर ये क्वेश्चन भी आ सकते हैं एग्जाम में, ये नहीं सोचना आ, कि ये बहुत आसान है, अब ये क्वेश्चन नहीं आ सकते हैं, तो डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन आ सकता है, JKSSB के एग्जाम्स पे कोई भरोसा नहीं होता है। ठीक, तो ये देखिएगा कि कैसे हैं, बहुत सिंपल है। अब हम और क्वेश्चंस की तरफ जाएंगे। ठीक है, ये देखिएगा my dear students, find limit x tends to one f of x. आपको यहाँ पे वैल्यू निकालना है इस फंक्शन का जिसको आपको लिमिट x tends to one करना है। फंक्शन यहाँ पे गिवन है, पूरा देखिएगा, डरना नहीं है। ठीक, तो फंक्शन यहाँ पे है एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये वैल्यू कब है फंक्शन का, जब x का वैल्यू लेस और इक्वल टू वन होगा, यानी कि वन या वन से जो कम वैल्यूज़ हैं वो फंक्शन का वैल्यू जब वो x का वैल्यू जब होगा तब फंक्शन का वैल्यू क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस वन। और इसी फंक्शन का वैल्यू दूसरा वैल्यू है minus x square minus one, कब होगा ये value, when x is greater than one, जब x का वैल्यू वन से ज़्यादा है, वन नहीं वन से ज़्यादा है। पूरा क्वेश्चन पढ़ेगा। ठीक, यहाँ पे लेस और इक्वल टू है, इसका मतलब है वन भी इंक्लूड होगा और जो वन से कम वैल्यूज़ हैं वो भी इंक्लूड होंगे। यहाँ पे ग्रेटर देन सिंपली है, it means one यहाँ पे इंक्लूड नहीं होगा, वन से जो बड़े नंबर्स हैं वो इंक्लूड होंगे। उस टाइम जो फंक्शन का वैल्यू है वो है minus times x square plus one. तो यहाँ पे सॉल्व करना है, कैसे हम सॉल्व करेंगे, हमें यहाँ पे फंक्शन के दो वैल्यूज़ गिवन हैं, तो हम क्या निकालेंगे, हम निकालेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट। अगर वो बराबर होगा तब हमारा जो लिमिट है वो एग्जिस्ट होगा, अगर नहीं तब लिमिट एग्जिस्ट नहीं होता है। तो आपको यहाँ पे यही लिमिट फाइंड करना है। तो पहले हमें क्या चेक करना है कि वो लिमिट एग्जिस्ट होगा या नहीं होगा। ठीक, ये देखिएगा मैं पहले क्या निकालूंगी, लेफ्ट हैंड लिमिट, जो मैंने ऊपर ही बताया वो हम किसे डिनोट करते हैं, limit x tends to one minus f of x, वो किसके बराबर आएगा, limit x tends to one minus, यहाँ पे फंक्शन क्या है पूरा देखिएगा, वन माइनस जब लेफ्ट हैंड लिमिट है, इट मीन्स जब फंक्शन का वैल्यू लेस और इक्वल टू वन होगा, वन से कम होगा, वन या वन से कम होगा, उस टाइम फंक्शन का वैल्यू क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस वन। यहाँ पे पूरा समझिएगा माय डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपका लेफ्ट हैंड लिमिट है वो किसके बराबर है, वो है लेस और इक्वल टू वन, जो वैल्यू है वही आपको लेना है यहाँ पे, तो वो क्या है एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ पे फंक्शन का के बदले एक्स स्क्वायर माइनस वन लिखो। अब सिंपली वन यहाँ पे एक्स का वैल्यू दो तो वो आएगा one square minus one, that is one minus one, तो वो ज़ीरो के बराबर आया। ठीक, तो आपका जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो ज़ीरो निकला। या डिफाइन, ये क्या ये ज़ीरो डिफाइंड है? यस एग्जैक्टली। अगर आपको ज़ीरो बाई ज़ीरो आता तो वो अनडिफाइंड है, अगर आपको यहाँ पे, आ, यहाँ पे वन बाई ज़ीरो आता वो भी अनडिफाइंड फॉर्म है। तो यहाँ पे आपको सिंपली ज़ीरो आया, this is a defined form, और आपका जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो किसके बराबर है, ज़ीरो के बराबर। अब हम dear students right hand limit निकालेंगे, जो मैंने आपको बताया डिनोट कैसे करते हैं, limit x tends to one plus f of x, ये किसके बराबर आएगा, limit x tends to one plus, क्या कब वन प्लस यानी कि वन से ज़्यादा वैल्यूज़ का, जब हम एक्स के वैल्यूज़ वन से ज़्यादा वैल्यूज़ देंगे उस टाइम फंक्शन का वैल्यू क्या है, minus x square minus one, वही मैंने यहाँ पे दिया minus x square minus one. अब यहाँ पे एक्स के बदले आपको वन देना है, ठीक, तो वही माइनस यहाँ पे बाहर रखो, तो x के बदले वन देना है तो वन स्क्वायर आएगा माइनस वन, तो वो आएगा minus one minus one that is minus two, तो ये आपका राइट हैंड लिमिट मिला। तो अगर आप यहाँ पे ऑब्जर्व करोगे आपका लेफ्ट हैंड लिमिट ज़ीरो के बराबर मिला, right hand limit minus two के बराबर मिला, इट मीन्स आपका लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल नहीं है, तो जो लिमिट है वो एग्जिस्ट नहीं होगा my dear students. I think आपको ये अच्छी तरह से क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिम, लिमिट एक्सटेंड आपको फाइंड करना है, limit x tends to zero f of x where f of x के जो वैल्यूज़ हैं, दो फंक्शन, दो फंक्शन के दो वैल्यूज़ हैं यहाँ पे। फर्स्ट वैल्यू क्या है, टू एक्स प्लस थ्री, ये वैल्यू कब होगा, जब एक्स का वैल्यू लेस और इक्वल टू ज़ीरो होगा, ज़ीरो या ज़ीरो से कम वैल्यूज़। और फंक्शन का वैल्यू दूसरा भी वैल्यू है यहाँ पे, that is three of x plus one, कब, जब एक्स का वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, यानी कि वन से लेके, ठीक, उस टाइम आपको ये लिमिट देखना है क्या ये एग्जिस्ट होगा या नहीं होगा और लिमिट का वैल्यू क्या आएगा। ये देखिएगा, लिमिट हम निकालेंगे पहले लेफ्ट हैंड लिमिट, जो मैंने बताया कैसे निकालना है, कैसे डिनोट करते हैं। Limit x tends to zero minus f of x, वो आएगा बराबर limit x tends to zero minus, क्या कब माइनस, ये देखिएगा ये है लेफ्ट हैंड लिमिट, माइनस यहाँ पे क्या है लेफ्ट हैंड लिमिट, वो क्या है x is less और इक्वल टू ज़ीरो, उसका फंक्शन उस टाइम फंक्शन का वैल्यू क्या होता है टू एक्स प्लस थ्री, इसलिए मैंने यहाँ पे टू एक्स प्लस थ्री लिखा बिकॉज यहाँ पे आपका लेफ्ट हैंड लिमिट है। ठीक, तो अब वैल्यू यहाँ पे इसको सॉल्व, एक्स का वैल्यू ज़ीरो दो इसमें तो आएगा two into zero plus three, तो आपका जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो थ्री के बराबर आया। अब आपको क्या करना है, अब आपको राइट हैंड लिमिट निकालना है, that is limit x tends to zero plus f of x, वो किसके बराबर आएगा, limit x tends to zero plus, यहाँ पे राइट हैंड लिमिट यानी कि ज़ीरो से बड़े वैल्यूज़ जब हम एक्स को देंगे उस टाइम फंक्शन का वैल्यू क्या है three of x plus one, यही मैंने यहाँ पे लिखा three of x plus one, वो किसके बराबर आएगा, ज़ीरो को यहाँ पे एक्स का वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो लेना है, that is three of zero plus one, three multiplication करो थ्री ज़ीरो और ज़ीरो, थ्री वन आर थ्री, तो आपका फंक्शन का वैल्यू क्या आया थ्री। ये आपको लेफ्ट हैंड लिमिट मिला the three, right hand limit भी मिला थ्री। इट मीन्स जो फंक्शन का लिमिट है वो एग्जिस्ट होता है और वो किसके बराबर है, थ्री के बराबर है। यही मैंने यहाँ पे लिखा dear students, limit x tends to zero minus f of x is equal to limit x tends to zero plus f of x which is equal to three, तो आपका लिमिट एग्जिस्ट होता है यहाँ पे। ठीक, तो डियर स्टूडेंट्स इसके बाद देखिएगा अब यहाँ पे आपको, तो ये यहाँ तक इजी था, कोई दिक्कत नहीं थी, आप सीधे फंक्शन में वैल्यू पुट करते थे एक्स का तो आपको वहाँ पे डिफाइंड फॉर्म मिलती थी। अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है, अगर हमें ये डिफाइंड अनडिफाइंड फॉर्म मिला तो उस टाइम हम क्या करेंगे, वहाँ पे कैसे वो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, ये मैंने एक एग्जांपल ली है, limit x tends to one x square minus one divide by minus x plus one. जब हम इसको इस x का वैल्यू यहाँ पे, जब जैसे हमने ऊपर वैल्यूज़ दिए x का, तो वैसे ही अगर हम यहाँ पे करते हैं x का वैल्यू सीधी देते हैं वन, तो हमें यहाँ पे अनडिफाइंड फॉर्म मिलती है या इनडिटर्मिनेट इनडिटर्मिनेट फॉर्म मिलती है। तो उस टाइम हम कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, हम वहाँ लगाएंगे यहाँ पे एक कंसेप्ट जिसका नाम है डिफ्रेंसिएशन। ठीक, तो डिफ्रेंसिएशन कैसे करेंगे, तो वो उसको हम बोलते हैं L Hospital's rule. L Hospital's rule क्यों, तो इसकी एक स्टोरी है, मतलब ये जो ये एल हॉस्पिटल रूल, एल ये एक मैथमेटिशियन था जिसका नाम एल से आता था, इस टाइम मुझे उसका पूरा नाम याद नहीं है, I am sorry for that. तो उसने जो वो बीमार था तो वो हॉस्पिटल में था, ठीक, तो हॉस्पिटल में वो बेड रेस्ट में थे, ठीक। तो उसी दौरान कि वो वहाँ पे डिफ्रेंसिएशन इसी लिमिट्स के बारे में पढ़ रहे थे, तो उन्होंने ऐसी कुछ फंक्शंस देखी जहाँ पे आपको अनडिफाइंड फॉर्म मिलता था, इनडिटर्मिनेट फॉर्म मिलता था, ठीक। तो फंक्शंस वहाँ पे सॉल्व नहीं होते थे। तो उस टाइम उन्होंने उसी हॉस्पिटल में वो रूल दिया कि हम उन फंक्शंस को कैसे सॉल्व करेंगे, इसलिए इस रूल को नाम पड़ा, क्या पड़ा, एल हॉस्पिटल्स रूल, ठीक। ये उसने वहाँ क्या किया, उसने वहाँ पे एक कंसेप्ट लगाया जिसका नाम है डिफ्रेंसिएशन। अगर आपको डिफ्रेंसिएशन के वीडियोस देखने हैं आप आ, मेरे यूट्यूब चैनल पे जा सकते हैं, math lovers by ISHRAT ma'am, by Ishrat Rashid, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं डिफ्रेंसिएशन के वीडियोस। वहाँ पे डिफ्रेंसिएशन के वीडियोस मैंने अच्छी तरह से डिस्कस किए थे और फार्मूलाज भी, चेन रूल भी जो आपके जूनियर स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट में भी हैं, तो वहाँ पे भी आप देख सकते हो। यहाँ पे हम वो डिस्कस नहीं करेंगे बिकॉज हमारा लेक्चर, हमारा टॉपिक लेंथी होगा, हमारा यहाँ पे वो टॉपिक नहीं है। तो ये कंसेप्ट वहाँ पे यूज़ होता है, यहाँ लिमिट्स जहाँ पे ये फंक्शंस का वैल्यू अनडिफाइंड फॉर्म मिलता है वहाँ पे हम ये यूज़ करते हैं, जहाँ पे उसको नाम रखा था एल हॉस्पिटल्स रूल, ठीक। अब वो कैसे हम सॉल्व करेंगे डियर स्टूडेंट्स, वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगी, ठीक है, बिकॉज इस टाइम बहुत टाइम हुआ है, तो थर्टी मिनट्स तो ऑलमोस्ट हो गई है। हाँ, तो हम ये लेक्चर, हम ये L Hospital's rule next lecture में पढ़ेंगे और मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगी DERIVATIVES के भी कुछ कंसेप्ट्स। तो इसके बाद बस हमें दो तीन लेक्चर्स लगेंगे और मैं एमसीक्यूज क्वेश्चन भी लाने वाली हूँ और कुछ ट्रिक्स भी, ठीक। तो हमारा ये जो चैप्टर है ये जल्दी फिनिश होगा, तो आपका सिलेबस ऑलमोस्ट कंप्लीट हुआ माय डियर स्टूडेंट्स। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।